Hi friends, welcome to simple food. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं Crispy Corn. ये मैं बाजार से लेके आई थी भुट्टा, उसको मैंने निकाल लिया था। उसके बाद मैंने ये उबाल के फ्रिज में रख दिए थे। इसको डायरेक्ट भी ले सकते हैं, पर मैंने ये फ्रिज में वैसे ही रख रखे थे उबाल के। तो ये उबले हुए मैंने इसको थोड़ा सा नमक डाल के इनको उबाल लिया था अच्छे से। अब हम इसमें ये ऐड करेंगे एक चम्मच ये अरारोट, एक चम्मच मैदा। आप इसको जब ये इनमें हल्का हल्का पानी हो तभी इसमें ऐड करना, नहीं तो ऐसे होएंगे नहीं ये। इसकी कोटिंग करेंगे अच्छी सी। थोड़ा सा पानी डाल लेंगे हम इसमें, अगर सूख जाते हैं तो हम दोबारा फिर इसमें थोड़ा सा मैदा, एक चम्मच मैदा, एक चम्मच अरारोट। हमने इसको बिल्कुल अच्छे से कोटिंग करनी है इसकी, जब तक कि हमारा एक एक दाना अच्छे से ना कोट हो जाए तब तक हमें मैदा और ये अरारोट डालते रहना है इसमें। ये फिर सोख लिया है थोड़ा सा, हम फिर डाल लेंगे इसमें। थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ फिर से, सूखा सूखा हो जाता है तो हमने इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करना है ताकि हमारे Corn अच्छे से कोट हो जाए इसमें। एक चम्मच ये अरारोट, एक चम्मच ये फिर मैदा। ये हमारी अच्छे से कोटिंग हो गई है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो चले इसको फ्राई करने। डाल के हम इसको ढक देंगे, कभी चटक जाए। मक्की है ना, कभी कई बार ऐसा होता है चटक जाती है। ये हमारे तैयार हो गए, हम इसको निकाल लेते हैं।
ये तड़के के लिए मैं पैन रख दिया है, इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे। ऑयल, बटर कुछ भी डाल सकते हो आप, देसी घी। ये मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है, इसको डाल देंगे। इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा धनिया पाउडर, कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी सॉस डालेंगे। अच्छे से मिक्स करके इसमें हम अपने कॉर्न्स डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस बंद कर देंगे। ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिए। अब हम इसमें प्याज डालेंगे ऊपर से। हरी मिर्च नहीं डालनी है अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं। अगर आप लोग हरी मिर्चें खाते हैं, मिर्ची खाते हैं इसमें, तो आप मिर्ची डाल सकते हैं, तीखा चाहते हो तो। नींबू डालेंगे आधा। ये हमारे Crispy Corn तैयार हो चुके हैं। ये खाने में बड़े टेस्टी लगते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Please subscribe and like and comment. Thank you for watching. Bye. Please try it.